नमस्कार साथियों। साथियों, ज़मीन खरीदने पर सेक्शन 143 80 के बारे में सुना होगा, नहीं सुना तो मैं आपको बता दूं कि सेक्शन 80 और 143 क्या होता है, ये क्यों ज़रूरी होता है, इसका संपूर्ण जानकारी, और अगर आप नहीं करवाते तो क्या-क्या प्रॉब्लम्स आएगी, इसकी करवाने की प्रक्रिया क्या होता है, और कुछ आदेश मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा साथियों, ठीक है ना। अब देखिए साथियों, सबसे पहले एक चीज़ मैं आपको बता दूं साथियों कि अगर आप कृषि की भूमि खरीद सकते खरीद रहे हैं, ठीक है ना, यानी कि खेती की ज़मीन, खेती करने के लिए, तो वहाँ पे सेक्शन 80 143 का कोई मतलब नहीं है वहाँ पे, ठीक है ना, कोई भी मतलब नहीं है। सेक्शन 143 80 क्या होता है वो आप जान लीजिए, कब इसकी आवश्यकता है। जब आप कोई प्लॉट खरीदने जा रहे हैं इन्वेस्टमेंट के या बनवाने के लिए कोई भी प्लॉट खरीद रहे हैं तो वहाँ पे 143 80 की आवश्यकता है। एक चीज़ साथियों, और अगर आप कोई भी बेहतर कानूनी सलाह लेना चाह रहे हैं, कोई भी ज़मीन का डॉक्यूमेंट चेक कराना चाह रहे हैं, ज़मीन खरीद रहे हैं तो बेहतर कंसल्टेशन या उसका आप डॉक्यूमेंट चेक करवाना चाह रहे हैं, जैसे वो ज़मीन विवादित तो नहीं है, सरकारी तो नहीं है, डबल रजिस्ट्री, अंश से अधिक विक्रय, 143 80, सेक्शन 98, ये चीज़ें आप सारी बेहतर तरीके से विशेषज्ञ द्वारा आप चेक करवा सकते हैं, ठीक है। कॉन्टैक्ट नंबर हमारा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, इसलिए मैं बता रहा हूँ, काफ़ी लोग जो है वो कमेंट्स में हमारा नंबर मांगते हैं। तो देखिए, अगर आप कृषि की ज़मीन खरीद रहे हैं, 2 बीघा, 4 बीघा, 5 बीघा, 1 बीघा, 10 बीघा, खेती करने के लिए कोई 143 और 80 की ज़रूरत नहीं है, इसको आप भूल जाइए, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं, ये जब जरूरी है 143 80 जब जरूरी है जब आप कोई प्लॉट वगैरह खरीद रहे हैं। क्यों जरूरी, अब मैं आपको वो भी बता दूं। देखिए साथियों, क्या है कि जब भी आप कोई ज़मीन खरीद रहे, जैसे मान लीजिए ये आप मान लीजिए छः सौ चौंसठ गाटा है, ठीक है ना, तो कानून ये कहता है कि भाई अगर इस पे कृषि कर रहे हो तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप इसका जो है उपयोग प्लॉटिंग के लिए कर रहे हैं या घर बनाओगे, यहाँ पे घर बनाओगे, तो भाई ऐसे कृषि की ज़मीन में घर नहीं बना सकते हो आप। इसके लिए आप धारा 143 करवाइए, यानी कि ये जो इतना एरिया जो है इसका आबादी में कन्वर्ट करवाइए, ठीक है, आवासीय में कन्वर्ट कराइए, 143 करवाइए। देखिए ये 143 थी यूपी ZALR, UP ZALR की थी 143, लेकिन वर्तमान में जो है अमेंडमेंट हुआ और संशोधन जो यूपीआरसी 2006 जो है इसमें धारा 80 नाम कर दिया गया है। तो धारा 80 143 एक ही है भाई। इसका सीधा उद्देश्य ये होता है कि अगर मान लीजिए आप कृषि जमीन कोई है, ये कृषि जमीन है, और अगर आप इस पे घर बनाना चाह रहे हैं, ठीक है, घर, दुकान, फैक्ट्री, यानी कि गैर कृषक कार्य को कार्यों के लिए आप प्रयोग करेंगे, किसके, गैर कृषि कार्यों के लिए, तो भाई सीधी बात है इसका 143 और 80 कराना होगा, ठीक है। अब कई लोग कहेंगे क्यों आप बेवकूफ़ बना रहे हो, 143 80 कराने की क्या जरूरत है, हमने प्लॉट खरीदा, आवासीय का दे दिया।
एक बात मैं आपको बता दूं, आपके प्रॉपर्टी डीलर कहेंगे कि नहीं एडवोकेट बेवकूफ़ बनाते हैं, इन्हें कोई जानकारी नहीं, यूट्यूब पे ऐसे देखोगे कभी नहीं ले पाओगे। भाई मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि यूट्यूब से देख देख के कई लोग जो है जागरूक हुए, ठीक है। मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि भाई जब तक आप आवासीय का स्टाम्प दे दो, चाहे उस पर मकान वाला, जब तक आप उसका 143 80 नहीं कराते हैं भाई, तब तक मात्र स्टाम्प देने से वो ज़मीन आवासीय घोषित नहीं हो जाती है, वहाँ पे कार्रवाई भी हो सकती है, ठीक है। तो 143 80 जरूरी है। अगर आप प्लॉट वगैरह खरीद रहे हैं तो 143 80 खरीदें और बाकायदा इसके आदेश भी देखें। अब ये एक ही आदेश रहा, एक ही आदेश रहा, वो देखिए। अब धारा 80 उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006, यहाँ पे फसली वर्ष खतौनी के अनुसार खाता संख्या 305, अंकित गाटा संख्या 1674, रकबा छः आठ हजार चार सौ साठ वर्ग मीटर जमीन, ठीक है, बिजनौर तहसील यहाँ पे अकृषि घोषित किया जाता है और मास्टर अधिनियम एवं मास्टर प्लानों का प्रभाव जो है इस पर नहीं होगा। भूमि का प्रयोग किसी अन्य निर्माण लखनऊ विकास क्षेत्र महायोजना 2021 के अनुसार अन्वय होगा। यदि भविष्य में उक्त भूमि पर कृषि, मत्स्य पालन, कुटक पालन, बागवानी आदि से संबंधित कार्य हेतु उपयोग किया जाता है तो तहसीलदार की आज्ञा पर जो है ये निरस्त किया जाएगा। सीधी बात ये है साथियों, अकृषि की गई ये जमीन। अब एक बात बताइए भाई, अगर यूट्यूब पर सब फर्जी है, हम अगर आपको गलत बता रहे हैं, तो ये दो आदेश मैं लाया हूँ, ठीक है ना। ये देखिए दो आदेश हैं, ये भी लखनऊ का है गाटा संख्या 1674 का, ठीक है, और ये भी साथियों एक जगह का आदेश है ये, ठीक है। तो भाई ये लोग वाग बेवकूफ़ है जो ज़मीनों का 143 80 करवा रहे हैं। अब देखिए ये कृषि से अकृषक धारा 80, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा, यहाँ पे देखिए गाटा संख्या सब कुछ अलग है, ठीक है ना। यहाँ पे गाटा संख्या 278 में जुमला नंबर है, ठीक है, तहसील भी दूसरी है यहाँ पे, ठीक है ना। तो भाई सीधी बात ये है कि अगर आप प्लॉट वगैरह खरीद रहे हो, ठीक है, तो वहाँ पर 143 80 चेक करें। और एक चीज़ और जो मिथ है सबसे बड़ा कि 143 80 के बाद हम एस सी एस टी की ज़मीन खरीद सकते हैं, खरीद सकते हैं, पर आदेश चेक करना चाहिए आपको, आदेश कहीं कंडीशनल तो नहीं, क्या क्या कंडीशन लाई गई है, ठीक है ना। तो ये है 143 80 का उपयोग। और कोई भी आप बेहतर कानूनी सलाह लेना चाह रहे हैं या मान लीजिए डॉक्यूमेंट चेक करवाना चाह रहे हैं, ठीक है, तो कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जो जूनियर एडवोकेट है स्पेशल वकालत सीखना चाह रहे हैं, अच्छी बेहतर वकालत सीखना चाह रहे हैं, तो 59 रुपये में इस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, स्पेशल मेंबर बन जाइए, स्पेशल वीडियोस देख सकते हैं, आदेश विद पीडीएफ के देख सकते हैं, कमेंट्स प्रश्नों के जवाब मिलेंगे, न्यू कोर्ट ऑर्डर्स ड्राफ्टिंग सीख सकेंगे, ठीक है। तो सीधी बात फिर मैं आपको बता दूं कि भाई जब भी आप खेती की ज़मीन का प्रयोग अकृषि कार्यों के लिए करते, अकृषक, ठीक है ना, अकृषक के लिए, तो भाई सीधी बात है अकृषक घोषित कराना पड़ेगा, 143 80 का आदेश कराना पड़ेगा साथियों। धन्यवाद साथियों इसी के साथ, ठीक है जी।